साइटिंग नहीं है तो ट्रेक्टर दबना चलू है अच्छा और मालों अगर मालों के यह अपन दो गंटे में फसल फ्री होते निकाल के वह अपने को तीन चार गंटे पांच गंटे भी लग जाते और दूसरा रहता है कि वह डिजल के खपत रहती ज्यादा जादा अगर माल तो इसको छोटा करना पड़ता कर गिला माले इसको बढ़ा करना पड़ता अच्छी ज्यादा दे रहे तो इसको आप एक पैंट नीचे कर सकते उसमें क्या पंख्या की चाल बढ़ जाई उससे ना होने कारण कई प्रकार की प्रब्लम आती है जैसे स्वयाइबिन का भी करना दाने के तुकड़े करना दाना भूसे के तरफ आना उसके बारे में आपको जानकरी दूँआ साथ में आपको यह बताऊंगा कितने एश्पी की मसिन जो है कितने एश्पी टेक्टर पर चलनी चलने चाहिए ताकि आपका जो डिजल अच्छा रहे और काफी बढ़िया किसानों के लिए काम कर रहे हैं किसानों को जानकरी देना चाहते हैं थ्रेशर मशीन जब रिपेरिंग करता है किसान आपको पता और आप काफी मशीन रिपेरिंग करने का है तो उसकी जानकरी में आपको दूँगा तो एक बात बताई है पहले सबसे पहले कितने जैसे त्रहसर कौन सी, उसमें क्या है कि पूली का शेटिंग रेता है ऋब कोुऑ है है तो उसके उपर पुली का डिर ऐन करता है क्या हुरता है क्यों कि कि सा亮 पूली का सेट होना बहुत जरूरी है उसके बाद जो है थ्रेसर के अंदर जाली कौन सी है उसके बहुत डिपेंड करता है अभी क्या होता है टो कहें किसान लोग जल्दी निकाल ले करते किसान किसान नेने जो लगने करते मिलता है करने मालो के 35-45 करे ऍस्तित्य की है कि अभी की स्थिपये तिकर प्ली की से एकर ट्रेकटर नहीं है तो और अगर कि अगर मालों के एक न स्यक्राइध को कि GET थी और 22 पच्षप हघे जगा देता है Staràng कि अल्गव से म frenदेस सब नियुको चलता तुझे भी निकाल सक्थित नोर्मल ली अगर बात कर दो कुछ सान भाई के पास पतालिस श्पर लोकल मिलें के प्रेटर इनकार के प्रेटर में जाए निकाल यह तो गी आपकी वीडियो के नीचे निचे करने वाले भी आए गये के आमने यह निकाल दिया है वो जैसे मालों क कोई कास्ताकार अच्छा आप मालों के उसने दो तीन गंडा चलाना वो निकाल भी लेगा ठीक है अगर मालों के वही फसल अपर पच्पन ट्रेक्टर पे निकालेंगे पच्पन एच्पी के वही हो एक और देड़ गंडेंगे करके बार बढ़ेगा अच्छा और यही पे ता में चीजे दो बेरिंग रहते हैं यह वाले फैसर के में चीजे और वह आगे वाले अच्छा यह के पीछे वाला में बेरिंग नेता है इनको क्या के सबसे ज्यादा में इनको ग्रीस रखना जरूरी रहता है अच्छा अच्छा ग्रीस दो तेल पान यह च्छा चेक करो इनक इसके अंदर तो डालर का बैरिंक रहता है जो में होता है कभी कभी सब्सक्राइब नहीं करूंगे ज़्यक्त करूंगे इसको यदा उपने जॉपने कि साफ गोड़ेंगे रहे जुद किसाने कि अगरज देहीं के साफ करूंते जिसे नुर्मलि आपकी आपके लॉंग सब्सक करते हैं तो किसान अगर चल रही है तो बच्चे जो मजदूर लोग डालते उसका विसे ज्यान रखे कभी रस्य नहीं जाए अंदर को खीचे लिए उससे क्या है अंदर जाने का बहुत ज्यादा दर मजदूर की डेज भी हो सकती है अच्छा एक और चीज भी पूछना चाहूंगा कहीं किसान भाईयों को होता है कि बूसे तरफ दाना उड़ाती है उसका क्या उसका यहां से से टिए उसका अवा कम ज्यादा करने का प्रेसर है किसान लोग इस विसका ज्याना गार पांच किलो सोय बनागर उड़ती है तो किस और दो बनागर जैटल हो चाहिए किसान लोग फूल तो ने लिए लग जाती मvet है किसान ली बनागर लग जाते इसका किसान भाक को वहां को क्या हnam में कई भायव को किसान कम लिए विए उसको 13 utilization machine लेके कि अधर कि बंद रखता है इसके हम क्या म्यार्थ तूड़ने कि रख जो आपने चोटा बड़ा करना पड़ा हमाद आप इसले यह जो माल आपता है इससे की जो बेदा बड़ा युक्त मुन अटम मुंत नियक्ता एक पटि में डो और रे足 यह बिल्कुल सभी साड़ लगे हुए अच्छा मतलब हो आप मान के चलो 15-20 लगते हैं अगर इससे ज्यादा पन लगाएंगे तो ज्यादा लपड़ा रहता है क्यों काटना दान पर दान काटना वगरा चलू हो जाता है वो अलो नुकसान वला काम जैसे मालों के 15-20 लगती ह फेट आप पास कर दो दो तुल यह बाता है अचाँ तो आपने ही बतादिया अचाँ इस मस्षण के बात कर लेते नॉर्मली लोकल ने यही मस्षि चलते ही जो बता है वो रहती है कहां कि यह सी बता गीला लिकालने में किसान भईयों को ज्यादा प्रोब्लम्म्म्म्म्म्म यहां से कम ज्यादा चाल हो सकती है तो पंका दे रखा उसको उचा निचा करने का सिस्टम या त्रेसर का दे रखा है उसको भी उचा निचा करके किसान को भी लगाना पड़े ताकि वह सेटिंग करके अपनी स्वाइब निकाल किसान का कम से कम नुपसान हो यह का पत अची रहा है तो अपने यहीं बताया था किसान भाइयों को के टेक्टर एश्प और थेश्ण मशिन के एश्प लेके बड़ा सवाल है यह सही सही से काम करें ज़से 35 अपने बताया तो पच्छा से 55 अपने तो बढ़ी आप अब अगर ते 40 HP के चला सकते हुए अपने अब तो 30 HP से कम अब अगर अपने अपना ट्रेक्टर अगर 60 है मालो कर अपने जा सब्सक्ति को कोई इस्यू नहीं है जादा लंबे सामे तक नी चलता कर तो कोई श्यू नहीं है तो दबना दबाना चलू रहता पर उनकाम घीले में तो बिल तो तो चार गंटे चल जाए कोई इसुनी है और पेज जादार तो तामिल पेटीस और पचास और पच्पन के उपर चलेगा पच्पन के उपर चला जाए अमेन गीर यता है वो ग्रीसिंग वगर विश्यज जान रखे बाइन और बस और कुछ भी इसमें ग्रीज पानी चेक क कोई शुनी ज्यादा गेला होगा तो दिक्कत आती इनको अच्छा अच्छा उड़ाने का आपने बता है अगारा करते रहो ना तो यह था भाई पूरी जान कर दे तो अच्छा बेल्ट को लेके कि इसुन आता है बेल्ट का तो उसके और बता जैसे कि इसका कर प्रोब्लम अच्छा तो यह था आप बतारे तो मुझे कि इसमें तीन में लगा रखे हैं यह स्वाइब इन में सेम पोजिशन में चलते हैं यह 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 आपको डालर चाना वगेरा निकलना गयों अगेरा निकलना उदर डंटल जादा दे तो इसको आप एक पाई नीचे कर सकते उसमें पांखया की चाल बढ़ जाई उससे काथले उटाने की समझे कातम हो जाई आरप्यम बढ़ जादे आपको बढ़ बढ़ जादे चान लाए नहीं से आपको ब्रगव मशिन की देए कि अगर आप आप स्वाइब निकाल रह और निकाल रह और तो क्या क्या आपको साउधने पूरी आपको जान करें लेते सर अपना इंडरेश बताईए ना जैसा भी हो टूटा फूटा जैसा भी मालों के कहीं से जवाब आया हो के यह नहीं चलेगा हाँ वह हमारे पास लेया हो एक अपर आपके देंगे तो सदियो तक चलेगा सकतराओ जया बता है चपतरा पवतिर चुटा ना चाहिए चाल केहां में बताइजाए बंसक्तेमार अवरि यह नंट कर सकते हूँ अब इस एक ऑड़ कर सकते हैं किस प्रकार का वा विष्ट कर शेंगा बबर कर श्क अच्छा यह रेते हैं, अच्छा यह रेते हैं, अच्छा यह रेते हैं, वीडियो में, मिलते को दूस्तों अग्री में